नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं सुमित चौधरी और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं nana saheb Peshwa II की जीवनी और 1857 की क्रांति में उनके योगदान के बारे में। तो nana saheb Peshwa II क्यों कहा जाता है इनको? क्योंकि इनसे पहले nana saheb नाम के एक और पेशवा हुए थे और वो कौन थे? देखिए, बाजीराव भल्लाड़ को आप जानते होंगे, सभी ने नाम सुना होगा। वही बाजीराव जिनके नाम पे मूवी बनी है बाजीराव मस्तानी। वो बाजीराव जो थे वो बाजीराव प्रथम थे और बाजीराव प्रथम के बेटे जो थे उनका नाम था बालाजी बाजीराव और बालाजी बाजीराव को कहा जाता था nana saheb. तो वो तो पहले nana saheb थे और ये जो हैं पेशवा द्वितीय, nana saheb द्वितीय, इनका नाम धोंदू पंत था। और ये कौन थे? ये जो आखिरी पेशवा थे बाजीराव द्वितीय, बाजीराव सेकंड जो थे, उनके गोद लिए हुए बेटे थे, इनको nana saheb बोला जाता था। तो ये भी nana saheb थे और इनसे पहले भी एक nana saheb हुए हैं। अब एक बात आती है कि आखिरी पेशवा कौन है, इसके ऊपर कई बार डिबेट होती है। देखिए, इनके जो पिता थे, इनके पिता जो थे बाजीराव सेकंड, बाजीराव सेकंड जो हैं उनको 1818 में एक लड़ाई हुई थी, किसके साथ? अंग्रेजों और मराठों के बीच में तीसरा एंग्लो मराठा वॉर हुआ था, उसमें मराठे हार गए थे। तो बाजीराव सेकंड को पेशवाई के पद से मराठों को हटा के अंग्रेजों ने इनको बिठूर भेज दिया था, कानपुर के पास, कानपुर के पास भेज दिया था इनके पिता को, और कहा था कि आपको पेंशन दी जाएगी और आप अब से पेशवा का पद खत्म हो गया है। तो एक तरह से देखा जाए तो वो आखिरी पेशवा थे। लेकिन 1857 की क्रांति के दौरान ही nana saheb ने भी पेशवा के पद को ग्रहण किया था। उन्होंने कहा था कि मैं पेशवा हूं और झांसी की महारानी लक्ष्मीबाई, तात्या टोपे, इन सभी ने मिलके इनको पेशवा घोषित किया था। तो उस तरह से देखा जाए तो ये आखिरी पेशवा थे, 1857 के दौरान ये रहे थे आखिरी पेशवा। तो ये है इनकी biography के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। तो इनका नाम तो क्या था? गोविंद धोंदू पंत, ये इनका नाम था और बाद में इन्होंने nana saheb इनको बोला जाने लगा। और इनका जन्म हुआ था 19 मई 1824 को वेणु में हुआ था, महाराष्ट्र में। और इनके पिता का नाम था नारायण भट्ट और ये जो ब्राह्मण फैमिली में पैदा हुए थे, डेक्कनी ब्राह्मण फैमिली में पैदा हुए थे। इनकी माँ का नाम था गंगाबाई। और ये गंगाबाई जो हैं और ये जो, ये जो फैमिली है नारायण भट्ट की, ये सिस्टर इन लॉ हुआ करती थी पेशवा की, पेशवा बाजीराव सेकंड की सिस्टर इन लॉ थी। अब क्योंकि पेशवा बाजीराव सेकंड के खुद का कोई बेटा नहीं था तो इसीलिए उन्होंने क्या किया, गोविंद धोंदू पंत को गोद ले लिया। और इनकी जो एजुकेशन है, अर्ली एजुकेशन, वो संस्कृत में हुई और काफ़ी रिलीजियस पर्सन थे ये, रिलीजन के ऊपर काफ़ी इन्होंने स्टडी करी थी, काफ़ी रिलीजियस इनका नेचर था। तो बाजीराव सेकंड ने इनको गोद ले लिया, इनके छोटे भाई को भी गोद ले लिया और गोद लेने के बाद इनको nana saheb का नाम दिया गया।
और बाजीराव सेकंड जो हैं, पेशवा बाजीराव सेकंड, ये खुद पेंशन पे रह रहे थे। अब इनके पास भी पॉलिटिकल अथॉरिटी तो नहीं थी, ये ब्रिटिशर्स की पेंशन पे रहा करते थे। अस्सी हज़ार पाउंड इनको सालाना मिलता था ब्रिटिशर्स की तरफ से और कुछ टाइटल्स मिले हुए थे, लेकिन इनको पुणे में जाने की अनुमति नहीं थी। पुणे में जो पेशवा का जो पद हुआ करता था, जो ओहदा हुआ करता था, जो रिस्पेक्ट थी, उससे उनको दूर कर दिया था तीसरे एंग्लो मराठा वॉर के बाद। तो ये चीज़ चल रही थी। अब पेशवा ने इनको गोद ले लिया, इनकी एजुकेशन और ये सब चीज़ें हुई। राजकाट में भी ध्यान लगा रहे थे ये नाना साहब। राजपाट तो क्या मतलब, लेकिन महल वगैरह तो मिले हुए थे, अच्छा खासी रेपुटेशन तो थी ही, पेशवा रहे थे भाई इनके पिता, तो कोर्ट के कामों में भी ध्यान लगाते थे। इसी दौरान इनकी मुलाकात जो है तात्या टोपे से भी होती है, अजीमुल्ला खान से भी होती है और मणिकर्णिका तांबे यानी कि लक्ष्मीबाई जी से भी होती है, महारानी लक्ष्मीबाई जी। तो ये सब जो है इनके दरबार में, तात्या टोपे के पिता भी जो हैं वो भी पेशवा के दरबार में नौकरी कर रहे होते हैं, मणिकर्णिका के जो पिता होते हैं वो भी पेशवा के दरबार में जॉब कर रहे होते हैं। तो इसी तरीके से ये जो बच्चे होते हैं तीनों, ये भी मिलते हैं इनसे, नाना साहब से मिलते हैं। तो अर्ली चाइल्डहुड जो है इनका इन लोगों के बीच में बीता। तो तात्या टोपे की biography मैंने कर ली है ऑलरेडी, मणिकर्णिका तांबे यानी कि लक्ष्मीबाई जी की जो biography है वो भी मैंने कवर कर ली है, तो वो आप देख सकते हैं। तो ये तात्या टोपे जो हैं ये पांडुराव टोपे के बेटे थे और ये इनके साथ कोर्ट में रहा करते थे, तो इनका बचपन इनके साथ रहा, इनकी अच्छी खासी दोस्ती हो गई। उसके बाद अजीमुल्ला खां को इनका पर्सनल सेक्रेटरी बना दिया गया, तात्या टोपे को इनका फेंसिंग मास्टर बना दिया गया नाना साहब का। तो एक तरीके से इनके दोस्त भी थे और इनके एक तरीके से कलीग भी थे ये लोग। और इसके बाद आगे चल के दीवान भी बना दिया गया अजीमुल्ला खान को। तो ये सब लोग थे, इनका योगदान आगे दिखेगा आपको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में क्या रहता है ये सब देखिए। अब कहानी में चेंज कहाँ आता है, एक तरीके से डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स जब आती है, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स कौन लेके आता है? Governor general Lord Dalhousie. Lord Dalhousie ये व्यक्ति था, ये भारत में गवर्नर जनरल बन के आया 1848 में, 1856 तक ये यहाँ का गवर्नर जनरल रहा। गवर्नर जनरल रहा तो इसने एक पॉलिसी लेके आया, इसको कहा जाता है doctrine of lapse. Doctrine of lapse यानी राज्य हड़प नीति। राज्य हड़प नीति क्या कहती थी कि कोई भी प्रिंसली स्टेट हो या फिर कोई भी ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ सब्सिडरी अलायंस का कोई भी स्टेट हो, अगर उस स्टेट के अंदर जो भी राजा है उस राजा का कोई अगर बेटा नहीं है, खुद का बेटा नहीं है, तो उसका गोद लिया हुआ बेटा जो है वो सत्ता में नहीं आ सकता, वो उस राज्य का राजा नहीं बन सकता आगे चल के। तो ये बात इन्होंने कह दी थी। और साथ ही साथ उसको न तो पेंशन दी जाएगी ब्रिटिशर्स की तरफ से, न किसी तरीके का कोई टाइटल दिया जाएगा। और इससे क्या हो जाएगा, बहुत सारे राज्य जो हैं ब्रिटिशर्स की डायरेक्ट कंट्रोल में आ गए। जैसे झांसी में भी यही प्रॉब्लम थी, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स वहाँ पे भी लग रहा था कि झांसी के महारानी जो थी लक्ष्मीबाई, उनके पिता, उनके हस्बैंड गंगाधर राव की डेथ के बाद उनके गोद लिए हुए बेटे को इन्होंने वहाँ का वारिस घोषित करने से मना कर दिया कि वो अब झांसी का राजा नहीं बन सकता और झांसी जो है वो डायरेक्टली ब्रिटिशर्स के कंट्रोल में चली जाएगी। ऐसे ही नागपुर में हुआ, ऐसे ही सतारा में हुआ। सतारा आप जानते हैं ये भी एक मराठों का वो हुआ करता था। अंतिम जो राजा थे इस वंश के, जो शिवाजी के वंश के, वो राज आखिरी सतारा में ही रहते थे। तो ये सब जो स्टेट्स हैं इनके ऊपर डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स लग रही थी और ये डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स जो है ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का एक बहुत बड़ा राजनीतिक कारण भी बनी थी, इसीलिए बहुत सारे राजा रजवाड़ों ने इनके खिलाफ विरोध कर दिया था। तो इसीलिए ये चीज़ कही कि अडोप्टेड सन जो है, गोद लिया हुआ बेटा कभी भी आपके राज्य का हेयर नहीं बन सकता, आपके राज्य का वारिस नहीं बन सकता। हाँ, प्राइवेट प्रॉपर्टी में उसको हक मिलेगा, लेकिन जो पब्लिक प्रॉपर्टी है उसके अंदर उसको अधिकार नहीं मिलेगा। ऐसी पॉलिसी लेके आया लॉर्ड डलहौजी। तो लॉर्ड डलहौजी की इस पॉलिसी के एक तरीके से दायरे में ये भी आ गए, nana saheb भी आ गए। और कैसे? क्योंकि nana saheb खुद एक गोद लिए हुए बेटे थे पेशवा बाजीराव सेकंड के, और उनको इन्होंने कहा ब्रिटिशर्स ने, क्योंकि आप तो गोद लिए हुए हो, गोद लिए हुए हो तो जो पेंशन मिलती थी अस्सी हज़ार की पेंशन पेशवा बाजीराव को मिलती थी वो नहीं मिलेगी, जो भी टाइटल उनको मिलते थे वो सब आपको नहीं मिलेंगे। तो इससे जो है nana saheb बहुत ज़्यादा नाराज़ हो गए। ऐसा नहीं है कि nana saheb के पास पैसे की कोई कमी थी, पैसा इनके पास बहुत था, पैसे से बात नहीं थी, बात ये थी कि ऑफेंड हो गए बहुत ज़्यादा, एक तरीके से ये लगा कि इनके सम्मान के ऊपर ठेस है ये, और ब्रिटिशर्स ने ऐसा कैसे कर लिया। तो ऐसा भी नहीं है कि जो ही ब्रिटिशर्स ने मना किया तो डायरेक्ट अटैक कर दिया हो, nana saheb ने ऐसा भी नहीं किया। nana saheb ने अपना एनवॉय भेजा, अजीमुल्ला खान को भेजा वहाँ पे इंग्लैंड में, और कहा अठारह सौ तिरपन में ही भेज दिया था कि हमारी जो दरख्वास्त है उसको सुनो और हमें जैसा हमारे पिता के साथ ट्रीटमेंट हो रहा था वैसा ही ट्रीटमेंट मिलना चाहिए, पेंशन मिलनी चाहिए, टाइटल्स मिलने चाहिए, अदरवाइज़ जो है आप, हम आपका विरोध करेंगे, ये बात है। तो ये बात कही, अजीमुल्ला खान वहाँ पे गए, लेकिन अजीमुल्ला खान की बात को वहाँ पे सुना नहीं गया और वो ब्रिटिशर्स को कन्विंस नहीं कर पाए इस चीज़ के लिए कि nana saheb को उनका पद और उनका ओहदा मिले, उनको पेंशन मिले। तो कानपुर में ये सब चीज़ें आई और कोर्ट में जब वापस आए अजीमुल्ला खान और उनको पता चला कि ये सब चीज़ें हो रही हैं, वहाँ तो इनकी बात नहीं सुनी गई, तो nana saheb बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए। अब उसी दौरान कुछ समय बाद 1857 का जो revolt है वो शुरू हो गया। शुरुआत में सिपोई म्यूटिनी से ही शुरू हुआ। हालांकि ब्रिटिशर्स तो इसको कंप्लीटली ही सिपोई म्यूटिनी कहते हैं कि ये तो सैन्य विद्रोह था, लेकिन ये सिर्फ सैन्य विद्रोह तो नहीं था जिसमें बहुत सारी लोगों ने पार्टिसिपेट किया। इसमें किसानों ने भी पार्टिसिपेट किया है, इसमें ज़मींदारों ने भी पार्टिसिपेट किया है, बड़े ज़मींदारों ने, इसमें प्रिंसली स्टेट्स ने भी पार्टिसिपेट किया है। तो ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ और सिर्फ सिपोई म्यूटिनी था, लेकिन ये सिपोई म्यूटिनी का जब पता चला और ये जब मेरठ की जब हो रहा था, मेरठ में शुरुआत हुई थी, वैसे मंगल पांडे वाला हुआ, लेकिन उसके बाद मेरठ की छावनी में बड़ा revolt शुरू हुआ, रिबेलियन शुरू हुआ। तो वहाँ से जब ये लोग जा रहे थे, सैनिक जा रहे थे, तो इनको भी मौका मिल गया कि अब हमारा भी मौका है, हम भी कानपुर में एक तरीके से विद्रोह कर सकते हैं। तो nana saheb ने लेटर लिखा बाकायदा ह्यू व्हीलर को। ह्यू व्हीलर जो है कानपुर की छावनी में, कानपुर का जो एरिया था, इस इलाके में इनका इंट्रेंचमेंट था, इनकी जो इंट्रेंचमेंट था उसमें इन्होंने कहा, लेटर लिख के कहा कि अब हम आप पे अटैक करेंगे, आप तैयार रहना। देखिए ये बात पहले से बोल दी थी कि हम तो आप पे अटैक करने वाले हैं, हमारा, हमारी मांगों को नहीं माना गया तो हम आप पे अटैक करेंगे, ये बात कह दी गई। और ये बात कहा कि कल 10 बजे हम आप पे अटैक करेंगे, 5 जून अठारह सौ सत्तावन को लेटर भेज दिया था। अगले दिन 6 जून को साढ़े दस बजे इंट्रेंचमेंट पे जो रिबेल सोल्जर्स थे, जो भी रिबेलियन थे ईस्ट इंडिया कंपनी के रिबेलियन सोल्जर्स जिन्होंने रिबेल किया था, उन्होंने मिल के nana saheb के सामने साथ मिलके अटैक कर दिया। यहाँ पे जो व्हीलर की जो ये जो इंट्रेंचमेंट था इसके ऊपर अटैक कर दिया। अब ये लंबे टाइम तक चला क्योंकि इंट्रेंचमेंट जो थे उनके अंदर काफ़ी सारे गोला बारूद था, गोला बारूद था तो एकदम पास में सैनिक जा नहीं सकते थे, उनको पता था कि फट जाएगा और हमारा नुकसान हो जाएगा, उनके पास अच्छे हथियार हैं। उनको चारों तरफ से अंग्रेज़ों को इन्होंने घेर लिया था। कंपनी के पास इतना प्रिपरेशन भी नहीं था इस समय कि वो इनका मुकाबला कर पाए, उनको चारों तरफ से इन्होंने रिबेल सोल्जर्स ने घेर लिया था। nana saheb की आर्मी ने कंप्लीटली इनको घेर लिया था। अजीमुल्ला खान, तात्या टोपे, nana saheb सब लोग वहाँ पे थे। तो ये सब चीज़ें चल रही थी, चारों तरफ से अटैक हो रहे थे, बॉम्बार्डमेंट हो रहा था। जो ब्रिटिश गैरिसन था इसमें सभी लोगों ने जो उस समय रिबेलियन की तरफ जाने चाहते थे तो कई लोगों ने अपनी साइड भी स्विच कर ली थी जो यहाँ पे थे इस गैरिसन में, तो उन्होंने भी कहा कि हम भी nana saheb की तरफ से लड़ेंगे क्योंकि रिबेलियन तो हो ही चुका था ऑलरेडी। तो काफ़ी लोग उधर चले गए। On by June ten it he was believed that leading around twelve thousand and fifteen thousand, लगभग बारह से पंद्रह हज़ार सोल्जर्स जो है nana saheb के साइड में थे इस समय। और उसके बाद कैप्टन जो मूरे जो हैं वो भी आए रिटेलिएट करने के लिए, उन्होंने भी एक तरीके से इनको घेरने की कोशिश की, लेकिन उनको भी एक तरीके से सक्सेस इसमें नहीं मिली। उसके बाद धीरे धीरे करके इसको रिटेलिएट करने के लिए जो जो मोरे हैं इसको रिटेलिएट करने के लिए nana saheb ने अपनी दूसरी आर्मी दूसरी तरफ से अटैक करना शुरू कर दिया तेईस जून को। तो दोनों तरफ से आर्मियाँ जो हैं एक तरीके से फंसी हुई थी, न तो nana saheb की आर्मी है वो पूरी तरीके से कंट्रोल कर पा रही थी इनकी आर्मी को, व्हीलर की आर्मी को, इंट्रेंचमेंट को, और न ही वो पूरी तरीके से रिटेलिएट कर पा रहे थे। तो कहीं ना कहीं इनको एक समझौता तो करना ही था, और समझौता करना था तो 24 जून को व्हीलर ने एक फीमेल यूरोपियन प्रिजनर को भेजा जिसका नाम था रोस ग्रीनवे। इसको भेजा और कहा कि जाओ हमारा मैसेज दे के आओ कि हमें कुछ ना कुछ तो समझौता करना पड़ेगा, कुछ तो एग्रीमेंट करना पड़ेगा। तो nana saheb ने कहा कि एक काम करो, सरेंडर कर दो, यही ऑप्शन है तुम्हारे पास, सरेंडर कर दो। सरेंडर अगर कर दोगे तो तुम्हें सती चौरा घाट जो है, चौरा घाट, उसके रास्ते होके मैं आपको इलाहाबाद जाने की परमिशन दे दूंगा और आपको सेफ पैसेज दे दूंगा, ये इन्होंने कहा। अब ये बात कही तो इससे व्हीलर शुरुआत में तो काफ़ी उसमें आ गया कि ये चीज़ होगी कि नहीं होगी, nana saheb ने सच में खुद गारंटी ली है कि नहीं ली है, तो उसको रिजेक्ट कर दिया ऑफर को।
ऑफर को रिजेक्ट कर दिया। लेकिन अगले दिन जब 25 जून को nana saheb ने एक और लेटर भेजा, उसमें खुद का साइन और मोहर लगा के भेजी, तब तो उनको थोड़ा सा विश्वास हुआ। और उसमें भी कुछ लोग ऐसे डिवाइड थे कि व्हीलर की आर्मी के कुछ लोग कहते थे कि नहीं नहीं हमें मार देंगे अगर हम बाहर गए तो, कुछ लोग ये कह रहे थे कि हमें डिफेंड करना चाहिए, हमें लड़ना चाहिए और हमें एक तरीके से सरेंडर नहीं करना चाहिए। कुछ लोग इस चीज़ के पक्ष में भी थे कि हमें निकल जाना चाहिए। तो एक तरीके से डिसीजन यहाँ पे लिया नहीं गया था। लेकिन उसके अगले दिन जब इन्होंने nana saheb की आर्मी ने कोई भी अटैक नहीं किया, ना कोई बॉम्बार्डमेंट हुआ, कुछ भी नहीं हुआ, तो व्हीलर ने फाइनली डिसाइड किया कि चलो ठीक है, यहाँ से हम सरेंडर करके निकल जाते हैं, इलाहाबाद चले जाते हैं, सती चौरा के रास्ते होते वहाँ से निकल जाएंगे। तो 27 जून को इन्होंने डिसीजन लिया कि हम इलाहाबाद के लिए निकलेंगे। इनकी जो भी सोल्जर्स थे जो मारे गए थे इस लड़ाई में, उनको इन्होंने दफनाया और वो निकलने की तैयारी में हो गए। लेकिन अब एक बड़ा इवेंट होता है और वो होता है सती चौरा घाट मसाकर। इस मसाकरे में क्या होता है, देखिए ऐसा प्रॉमिस किया था nana saheb ने कि हम आपको सेफ पैसेज देंगे सती चौरा के रास्ते। सती चौरा के रास्ते nana saheb ने सेफ पैसेज दिया कि नहीं दिया, ये डिबेट है। कुछ लोग कहते हैं कि इस मसाकरे में nana saheb का इन्वॉल्वमेंट था, तात्या टोपे का इन्वॉल्वमेंट था। कुछ लोग कहते हैं ऐसा नहीं था, इन्होंने तो कहा था कि आप इनको सेफ रास्ते ले जाना, लेकिन सैनिक जो विद्रोही सैनिक थे उनकी जो बटालियन थी वो बहुत ज़्यादा नाराज़ थी कंपनी से और कंपनी के जो ऑफिसर्स थे उनसे। तो उन्होंने एक तरीके से इनको घेर के गंगा के इस सती चौरा घाट के ऊपर घेर के सब लोगों को, जो जितनी भी आर्मी के लोग व्हीलर के इंट्रेंचमेंट के लोग आए थे, इनको घेर के मारा। और उसमें जो मेनली जो थे बटालियन के लोग, एक सिक्स नेटिव इन्फेंट्री के लोग थे इलाहाबाद से और एक थर्टी सेवन्थ बनारस इन्फेंट्री के लोग थे, जिन्होंने इन सभी जो लोग थे इनको ब्रूटली मारा। अब ये लोग परेशान थे, जॉर्ज स्मिथ के टॉर्चर से बहुत ज़्यादा परेशान होकर आए थे और इन्होंने इनका बदला जो है दूसरे यूरोपियन सोल्जर से ले लिया। लेकिन उसमें बहुत सारे उनके जो है बच्चे थे, उनकी वाइफ थी, उन लोगों को भी मारा गया। तो ये बुरा इवेंट था आप वैसे देखें तो, तो लेकिन इस इवेंट के अंदर nana saheb का कोई इन्वॉल्वमेंट था कि नहीं, इसके ऊपर कोई एविडेंस नहीं मिलता। nana saheb के खिलाफ कोई एविडेंस नहीं मिला, लेकिन कंपनी ने nana saheb को इसके लिए जिम्मेदार ठहराया इस सती चौरा घाट के लिए। लेकिन एक और इसके तुरंत बार मसाकरे हो जाता है और इसमें इन्वॉल्वमेंट आप देखेंगे आगे चल के कैसे होता है। इसमें जो सर्वाइव कर गए थे सती चौरा घाट के इंसिडेंट में, वो जो औरतें, बच्चे और जो भी सोल्जर बचे थे घायल वगैरह, वो बीबी घर चले गए। एक बीबी घर जो था, जो लेडीज़ के लिए घर बनाया हुआ था कानपुर में, वहाँ पे चले गए। और अब सत nana saheb ने इसका यूज़ करना, पॉलिटिकली यूज़ करने की कोशिश करी कि ये जो भी लोग हैं, जो भी प्रिजनर हमारे पास आ गए हैं इस क्या बोलते हैं बीबी घर में, तो इनका क्यों ना हम ब्रिटिशर्स को कन्विंस करने में इनका इस्तेमाल करें, एक तरीके से इनको वो बना लें हम अपना एक हॉस्टेज बना लेते हैं। हॉस्टेज बना लेंगे तो हम उनसे डील कर पाएंगे। तो इस चीज़ के लिए उन्होंने पार्टिसिपेट किया। हालांकि बाद में ये बीबी घर मसाकरे कैसे हुआ, इसमें देखिए, इसमें तो इन्वॉल्वमेंट आपको देखने को मिलेगा और इसमें भी कई बार डिबेट है कि nana saheb का इन्वॉल्वमेंट था कि सिर्फ तात्या टोपे और दूसरे लोगों का इन्वॉल्वमेंट था। इसमें हेनरी हेडलॉक को कहा गया, कंपनी कमांडर को कहा गया कि भाई हमने आपके जो हॉस्टेजेस हैं इनको रख लिया है, तो हमारी अगर बातों को, हमारी मांगों को अगर आप नहीं मानोगे तो हम क्या करेंगे आपके ऊपर, हम आपके इन प्रिजनर्स को जान से मार देंगे। ऐसा कहा गया nana saheb और इनकी तरफ से। अब इस डिमांड को तो नहीं माना गया ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से, और वो तुरंत मतलब वो जा रहे थे उनकी तरफ, अटैक करते हुए जा रहे थे। कानपुर और लखनऊ की तरफ उन्होंने अपनी आर्मी को भेज दिया था और धीरे धीरे करके वो आगे जा रहे थे। और बैटल ऑफ ओंग हुआ उसके बाद कंपनी और nana saheb की आर्मी के बीच में, जिसमें nana saheb की आर्मी जो है वो इसमें हार गई। तो अब इन्होंने सोचा nana saheb, तात्या टोपे और अमीनुल्लाह खान, ये कई बार ये बात होती है कि अजीमुल्ला खान, इन तीनों के बीच में डिस्कशन हुआ कि ये जो बीबी घर के अंदर जो भी लोग हैं इनका क्या किया जाए। तो एक ऑर्डर दिया गया 15 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को कि बीबी घर के कैप्टिव्स हैं उनको मार दिया जाए। अब ये ऑर्डर दिया गया कि नहीं दिया गया इसके ऊपर डिबेट्स हैं, लेकिन कहा जाता है कि ये ऑर्डर दिया गया था और डिबेट के बाद इन सभी लोगों को मार दिया गया। यहाँ पे जो भी लोग थे उन सभी लोगों को मार दिया गया। तो ये जो दो इवेंट हुए, बीबी घर मसाकरे और जो दूसरा सती चौरा मसाकरे, इसका मतलब एक नेगेटिव इम्पैक्ट भी पड़ा, नेगेटिव इम्पैक्ट भी पड़ा कि उन कई बच्चे और औरतों को मार दिया गया। और इसका इस्तेमाल ब्रिटिशर्स ने भी किया। ब्रिटिशर्स ने इसको प्रोपोगंडा की तरह इस्तेमाल किया और उन्होंने कहा कि देखिए हमारे जो निर्दोष लोग हैं उनको भी ये जो रिबेलियंस हैं वो किस तरह से मार रहे हैं, तो ये तो एक तरह से जाहिल हैं, ऐसी बातें कही गई उनकी तरफ, उनके लिए, और इनको तो हमें बहुत ही ब्रूटली सप्रेस करना पड़ेगा, हम इनको छोड़ेंगे नहीं। और उसके बाद ब्रिटिशर्स ने भी इनका बदला लेने के लिए उसी तरीके का ट्रीटमेंट किया जैसा इन्होंने किया, जो रिबेल सोल्जर्स ने इन्होंने मारा उसी तरीके से जब कानपुर को दोबारा से कैप्चर किया गया दोबारा से, तो उस समय बहुत बुरी तरीके से लोगों को यहाँ पे मारा गया, औरतें, बच्चे, बूढ़े सबको अंग्रेज़ों ने पॉइंट ब्लैंक रेंज से गोलियाँ मारी गई। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को जब वापस रिटेलिएट कर रहे थे ब्रिटिशर्स तो भी बहुत बुरी तरीके से उन्होंने कहा है। तो वो ये कहें कि उन्होंने वो सही थे, वो, वो थे ढंग से ट्रीट कर रहे थे, तो ये बहुत गलत बात है। तो जनरल हेवलॉक ने क्या कहा कि एक 16 जून, हेवलॉक ने क्या कहा, सॉरी क्या कर रहा हूँ मैं, कानपुर पहुंच गया था जनरल हेवलॉक 16 जून, 16 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को। दो तीन महीने तो इनको लग गए काफ़ी रिटेलिएट करने में। उसके बाद nana saheb की फोर्सेस के ऊपर इन्होंने बार बार अटैक करना शुरू कर दिया और चारों तरफ से अब ब्रिटिशर्स की आर्मी आ गई थी। और बहुत ही आप जानते हैं कि ब्रिटिशर्स की आर्मी जो बहुत ही ऑर्गेनाइज थी, उनके पास अच्छे रिसोर्सेज थे, अच्छे हथियार थे, तो उन्होंने nana saheb की आर्मी को काफ़ी सारे ब्लो दिए, बार बार यहाँ पे अटैक किए। और उसके बाद nana saheb तो यहाँ क्या बोलते हैं, निकलने में सफल रहे, लेकिन जो ब्रिटिशर्स ने बीबी घर घाट, बी, बीबी घर मसाकरे और जो पुराना जो मसाकरे था सती चौरा मसाकरे, इसका बदला लेने के लिए बहुत ही बहुत ही ज़्यादा वॉयलेंस करी और यहाँ पे बिठूर के अंदर बहुत सारे लोगों को मारा गया, निर्दोष लोगों को भी मारा गया, बच्चे बूढ़ों के ऊपर भी अत्याचार किए गए। nana saheb यहाँ से निकलने में सफल रहे और तात्या टोपे भी निकलने में सफल रहे। अब तात्या टोपे तो आप जानते हैं कि महारानी लक्ष्मीबाई की मदद करने के लिए अपनी आर्मी को लेकर निकल गए थे, लेकिन nana saheb यहाँ से डिस्पीरियंस उनका वो कहाँ गए उनके बारे में देखो काफ़ी सारी थ्योरीज हैं और काफ़ी सारे अलग अलग जगह पे अलग अलग रिकॉर्ड्स मिलते हैं। शुरुआत में nana saheb ने ये कहा सितंबर अठारह सौ सत्तावन में कि वो बहुत ज़्यादा बीमार हैं, उनको मलेरिया हो गया है, लेकिन कंपनी को इस चीज़ के ऊपर कोई विश्वास था नहीं। उधर जून अठारह सौ अट्ठावन में क्या चल रहा था, रानी लक्ष्मीबाई, तात्या टोपे और ये सब लोग, इनकी आर्मी जो है ये लड़ाई लड़ रहे थे उधर। तो जब ग्वालियर ग्वालियर के किले को फतेह किया था रानी लक्ष्मीबाई और तात्या टोपे ने, तो उस समय ग्वालियर में पेशवा का पद दे दिया गया था nana saheb को, और वहाँ पे पेशवा दोबारा इंस्टॉल किया गया था पेशवा के पद को, और ये कहा गया कि अब से nana saheb जो हैं यहाँ के पेशवा हैं। तो इसका मतलब पेशवा बीमार नहीं थे बहुत ज़्यादा और उनको कोई प्रॉब्लम नहीं थी, बस वो अंग्रेज़ों से बचने के लिए यहाँ से ये सब कह रहे थे। तो nana saheb को इसीलिए लास्ट पेशवा भी कहा जाता है। उसके बाद क्या हुआ, अठारह सौ उनसठ आते आते अब देखिए रानी लक्ष्मीबाई जो हैं वो तो शहीद हो गई बैटलफील्ड में, तात्या टोपे वहाँ से निकलने में सफल रहे और वो राज राजस्थान की तरफ चले गए थे, टोंक और फिर नीमच चले गए थे, मध्य प्रदेश, यहाँ पे लोगों को इकट्ठा कर रहे थे। nana saheb क्या है, माना जाता है कि इस समय नेपाल चले गए और नेपाल जाने के बाद वहाँ के जो राजा थे जंग बहादुर राणा, इन्होंने इनको प्रोटेक्शन दिया। उसके बाद माना जाता है, कुछ लोग कहते हैं कि अठारह सौ उनसठ में इनकी डेथ हो गई, लेकिन आगे चल के देखिए रिकॉर्ड्स क्या कहते हैं, 1970 में एक डायरी मिलती है और दो लेटर मिलते हैं। इसमें ये पता चला गया कि ये nana saheb जो हैं ये लास्ट में सीहोर में रहे थे, गुजरात में रहे थे, योगेंद्र दयानंद महाराज के यहाँ पे सीहोर में रहे थे और 1903 में इनकी डेथ हुई है गुजरात में। और गुजरात में कब किसके यहाँ पे रहते थे, कल्याण जी जो थे, कल्याण जी कौन थे, हर्षराम मेहता के भाई थे और हर्षराम मेहता जो हैं वो nana saheb के टीचर रहे थे संस्कृत के। तो बेसिकली इनके टीचर के भाई के यहाँ पे इन्होंने अपना आगे का समय बिताया। और nana saheb को माना जाता है कि 1903 में देवसरी में कल्याण जी के घर में जो सीहोर में है गुजरात में, वहाँ पे इनकी डेथ हुई। और कुछ गवर्नमेंट रिकॉर्ड्स कहते हैं कि सितंबर अठारह सौ उनसठ में ही nana saheb की डेथ हो गई थी नेपाल में जब वो गए वहाँ पे। बस बेसिकली बात यह है कि अंग्रेज़ों के हाथ वो नहीं आए थे, निकलने में सफल रहे थे, नेपाल चले गए थे, कानपुर उनके हाथ से चला गया था और पेशवाशिप जो है वो भी चली गई थी। ऑब्वियसली जब अठारह सौ सत्तावन का रिवोल्ट खत्म हुआ तो ब्रिटिशर्स ने सभी रिबेलियंस को एक तरीके से किसी को मार दिया, किसी को बहुत पनिश किया और किसी को जेल में डाल दिया। ये सब चीज़ें करके इस रिबेलियन को पूरी तरह से दबा दिया था। तो ये चीज़ें हुई। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में मैंने सेपरेट वीडियो बना दिया है, तात्या टोपे के बारे में भी बना दिया है।
महारानी लक्ष्मीबाई के बारे में भी बना दिया है, तो वो आप जाके सेपरेटली देख सकते हैं। सो अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को आप लाइक और शेयर कर सकते हैं। आने वाले वीडियोज़ को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। So thank you so much for watching this video. Have a good day, see you next class.